और एक्टर sidharth shukla के यूँ अचानक चले जाने की वजह से हर कोई दुखी है। फैन सिद्धार्थ को बहुत याद कर रहे हैं, तो वहीं आज 6 दिसंबर को, 6 सितंबर को सिद्धार्थ की प्रेयर मीट रखी गई है। बता दें कि उनकी प्रेयर मीट शाम को 5 बजे होगी और इस प्रेयर मीट में फैंस जूम लिंक के जरिए इस मीट को ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही एक्टर Karanvir Bohra ने सोशल मीडिया पर इस इवेंट का लिंक शेयर किया है ताकि सभी फैंस एक साथ जुड़ पाएं और सिद्धार्थ को याद करें और उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित कर पाएं। Karanvir Bohra ने पोस्ट करते हुए लिखा है कि sidharth shukla की मां रति आंटी और उनकी बहनों ने आज शाम को 5 बजे एक प्रेयर मीट रखी है। सिद्धार्थ के लिए सभी साथ आएं। बता दें कि 3 सितंबर को sidharth shukla का अंतिम संस्कार हुआ था। उनके अंतिम संस्कार में टीवी के कई सितारे पहुंचे थे। सिद्धार्थ की दोस्त शहनाज गिल भी अंतिम संस्कार में पहुंची हुई थी। सिद्धार्थ के जाने के बाद शहनाज गिल काफी टूट चुकी हैं, वो काफी दुखी हैं। अंतिम संस्कार के दौरान भी शहनाज गिल रोते हुए नजर आई थी और अब सिद्धार्थ की याद में ये प्रेयर मीट रखी गई है ताकि फैंस अपने चहेते सितारे को अलविदा कह पाएं। और अपने चहेते स्टार्स की तस्वीरें देखकर फैंस खुश हो जाते हैं, पर एक्टर मॉडल मिलिंद सोमन की ये लेटेस्ट तस्वीरें उनके करोड़ों फैंस को परेशान कर गई। लोग टेंशन में आ गए कि आखिर मिलिंद को हुआ क्या है, लोगों के फिटनेस आइकन हॉस्पिटल में कैसे पहुंच गए। तो आपको बता दें कि घबराने की बात नहीं है, मिलिंद यहाँ रेगुलर चेकअप करने के लिए गए थे। दरअसल 55 साल की उम्र में मिलिंद की स्फूर्ति आज की युवा जनरेशन को भी कड़ी टक्कर दे सकती है। मिलिंद रोजाना अपने इंस्टाग्राम स्टोरी पर डाइट और वर्कआउट की टिप्स देते नजर आते हैं और अब हाल ही में उन्होंने सीटी स्कैन कराते हुए अपनी एक तस्वीर साझा की है। सीटी स्कैन का नाम सुनकर एक बार भी कोई भी घबरा जाएगा, लेकिन मिलिंद ने इसे अपने रेगुलर चेकअप के लिए करवाया था। इतना ही नहीं, उन्होंने मशीन के सामने बैठकर मुस्कुराते हुए अपना एक फोटो भी शेयर किया है। इसके साथ ही लिखा कि सीटी स्कैन करवाया बेंगलुरु में, ब्लॉकेज जैसी चीजों की जांच करवाई है और सब कुछ नॉर्मल है। आगे उन्होंने अपने पोस्ट में लिखा कि दूसरों से भी रेगुलर चेकअप्स की महत्व बताई है। मिलिंद लिखते हैं कि रेगुलर स्क्रीनिंग्स क्वालिफाइड डॉक्टर्स द्वारा रिकमेंड किया गया है और स्क्रीनिंग से पहले आप क्या करते हैं ये भी बहुत जरूरी है। रोज के आपके खाने की आदत, एक्सरसाइज, नींद और स्ट्रेस मैनेजमेंट से आपकी हर स्क्रीनिंग नॉर्मल और बॉडी फंक्शन दिखाएगी, चाहे कोई भी उम्र हो। अब बिग बॉस ओटीटी को फैंस जमकर ट्रोल करते हुए नजर आ रहे हैं। हाल ही में हुआ कुछ यूँ कि शो से उनकी फेमस कंटेस्टेंट अक्षरा सिंह इस हफ्ते शो से एलिमिनेट हो गई। इसके बाद शो में डबल एलिमिनेशन देखने को मिला, जिसमें घर का एक क्यूट कनेक्शन मिलिंद गाबा और अक्षरा सिंह शो से बाहर हो गए। शो से अक्षरा का एलिमिनेट होना एक्ट्रेस के फैंस को रास नहीं आया और वो शो के मेकर समेत करण जौहर को ट्रोल करते नजर आए। इस सोशल मीडिया यूजर्स का मानना है कि करण जौहर सिर्फ शमिता और नेहा भसीन को फेवर करते हैं और उनको फिनाले में ले जाएंगे। करण को ट्रोल करते हुए एक यूजर ने लिखा है, ना अक्षरा ना बीबी ओटीटी, फेक शो है, करण जौहर शर्म करो, शमिता और नेहा की ही उन्हीं को विनर बना दो। दरअसल बता दें कि इस हफ्ते करण जौहर ने अक्षरा सिंह को जमकर फटकार लगाई थी। दरअसल शो में अक्षरा ने नेहा भसीन के लिए अपशब्दों का इस्तेमाल किया था, जिसको लेकर ऑडियंस ने उनसे सवाल भी पूछे। इस दौरान करण जौहर ने अक्षरा को एक महिला होकर दूसरी महिला के बारे में अपशब्द कहे जाने पर खूब लताड़ा, उनसे उनके शब्दों पर काबू रखने के लिए भी कहा। हालांकि घर से बाहर आने से पहले अक्षरा ने नेहा भसीन से माफी जरूर मांग ली थी, पर ने इस जिस तरीके से एविक्शन हुआ है, ऐसे में अक्षरा का जाना फैंस को दुखी कर गया है।